दो खास मेहमान इस तकनीक के बारे में समझाने के लिए और खास तौर पर इससे बचने का तरीका बताने के लिए डॉक्टर शुभी चतुर्वेदी जो कि टेक विशेषज्ञ हैं और पवन दुग्गल साहब जो कि एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट में। मेरा पहला सवाल दुग्गल साहब आप ही से है और मैं जानना चाहूंगा, कल और परसों महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है, क्या निकल कर आना चाहिए, क्या किस तरीके की रोक ये कंपनियां, बड़ी-बड़ी टेक कंपनियां लगा सकती हैं?
मुझे लगता है सरकार बहुत सीरियस है डीपफेक को लेकर, तो मैं उम्मीद करता हूं कि सरकार इंप्रेस करेगी सोशल मीडिया कंपनीज को कि साहब अपना हाउस ऑन ऑर्डर खुद कर लीजिए, नहीं तो हमें आ, आ, मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस लाने पड़ेंगे। और आइडियली अच्छा भी है कि अगर ये जितने इंटरमीडियरीज हैं, सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, खुद ही अपने आप को सरकार को बताएं कि साहब हम ये ये प्रोएक्टिव कदम उठाने लग गए हैं ताकि हमारे प्लेटफॉर्म पर इस तरह के डीपफेक वीडियोस उपलब्ध ना हो, ना ही उनका ट्रांसमिशन या प्रसारण हो। आ, इसके लिए उनको खर्चा करना पड़ेगा, नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करनी पड़ेगी ताकि हर वो डीपफेक वीडियो हो उसको मैप कर सके, उसको मार्क करके आम साधारण जो दर्शक हैं उनको बताया जा सके साहब ये डीपफेक वीडियो है, इस पर रिलायंस ना करें। और साथ ही साथ अब उन्हें एक नया प्रकरण करना पड़ेगा कि जैसे जैसे जब कोई व्यक्ति उन्हें नोटिफाई करेगा डीपफेक को लेकर तो उन्हें जल्द से जल्द इसको रिमूव करना पड़ेगा। आज की तारीख में तो आईटी रूल्स 2021 बहुत स्पष्ट कहते हैं कि अगर कोई भी ऐसा वीडियो है जो अश्लील है तो इनको 24 घंटों में रिमूव करना है। हालांकि अधिकांश कंपनियां 24 घंटे में रिमूव करती ही नहीं है। और अगर ये नॉन सेक्सुअल कंटेंट रहेगा डीपफेक का ही तो उसमें 15 दिन का समय है।
हम्म
मुझे लगता है 15 दिन के समय की जो समय अवधि है, जो आईटी रूल्स ने 2021 में दिया था, आज वो बिल्कुल बेमानी हो चुकी है, कोई रेलेवेंस नहीं रही।
जी
अगर आज किसी व्यक्ति का डीपफेक वीडियो रिलीज कर देते हैं तो 15 दिनों में तो उसकी पूरी रेपुटेशन खाक खाक हो जाएगी, पूरी जो लाइफ की अर्निंग्स हैं वो खत्म हो जाएंगी। तो मुझे लगता है सरकार कहीं ना कहीं इन सर्विस प्रोवाइडर्स को इम्प्रेस करने की कोशिश करेगी कि साहब अपना हाउस इन ऑर्डर कर लीजिए, खुद वॉलंटरली कदम उठाइए, नहीं तो हम रूल्स एंड रेगुलेशंस लाएंगे, क्योंकि ये सर्विस प्रोवाइडर्स को समझना होगा।
जी डॉक्टर शुभी जी डॉक्टर डॉक्टर शुभी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये बहुत ही ख, बड़ा खतरा है और जिस तरीके से बड़ी-बड़ी पर्सनालिटीज़ का, एक्ट्रेसेस का इस्तेमाल किया गया, उनका उनका करेक्टर असैसिनेशन करने के लिए एक तरीके से अगर कहा जाए, तो कैसे आ, आ, सरकार को क्या सफलता मिलेगी? क्या गूगल और मेटा जैसी कंपनियां सुनेंगी भारत की बात को?
सुमित, बहुत अहम मुद्दा ये, और ये ना जिस तरह हम टेलीफोनी को समझते हैं, इंटरनेट का स्वरूप समझते हैं, इंटरनेट हम सब मिल के बनाते हैं। जैसे एक सड़क है, आप उस पर कूड़ा डालेंगे तो वापस आपको कूड़ा ही मिलेगा। इसमें दो मुद्दे हैं। हमारा जो सोशलाइजेशन है, तो मैं इस वक्त टेक्नोलॉजी, पॉलिसी, उन दोनों के इंटरमिंगलिंग, इंटरस्पेस पे काम करती हूँ, but I have also been a professor. जब आप यंग बच्चों को जर्नलिज्म या मिस इन्फॉर्मेशन या फेक न्यूज या या डिसइंफॉर्मेशन समझाते हैं, स्पेशली इस कॉन्टेक्स्ट में कि जहां बहुत गैप है हमारी डिजिटल कैपेसिटी बिल्डिंग में, तो वाइल हमारे नंबर्स 840 मिलियन के करीब हैं, पर सब लोग जो इंटरनेट पे रोज आ रहे हैं, क्या वो उसी समझ बूझ के साथ इंटरनेट को समझते हैं, क्या उनकी ऑथेंटिसिटी वेरासिटी को समझते हैं। हम जब इंटरनेट पे आते हैं तो आजकल सोशल मीडिया कंपनीज कहती हैं अपना ऑथेंटिक सेल्फ लेकर आइए। वो परफेक्ट नहीं होता, वो बिल्कुल ठीक संभला हुआ नहीं होता, बट सबकी इच्छा है लोग उन्हें देखें, उन्हें बूझे, उन्हें समझे। तो एक तो हमारा कौतूहल है, दूसरी हमारी जिज्ञासा है, तीसरा क्रिएटिव फ्रीडम और जो लिबर्टीज की बात करते हैं, फेक डीप फेक शुरू कहाँ से हुए? लोग चाहते थे कि वो एंटरटेन करें, आइंस्टाइन एक रैप बैटल कर रहे हैं, ओबामा कोई मजे मजे की बातें कर रहे हैं, पर वो उतने परफेक्ट नहीं थे।
जी।
तो जैसे आपने शुरुआत में समझाया कि टेक्नोलॉजी के कारणवश डीपफेक्स बहुत रियल होते जा रहे हैं, तो उसमें अगर कोई वीडियो आता है और इलेक्शन का समय है या हेट स्पीच है, तो ये जो सुमित, बस सुमित मैं ना नहीं, मैं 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 इस बात पे आऊंगी।
क्या आपको, शुभी सॉरी मैं बीच में टोक रहा हूं, क्या आपको लगता है गूगल और मेटा जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां भारत के प्रेशर को मानेंगी या नहीं मानेंगी? मेरे पास वक्त की थोड़ी कमी, माफी चाहता हूं।
देखिए देखिए, दो बातें समझनी हमें जरूरी है। एक तो जो हमारा आईटी एक्ट है वो कहता है 36 घंटे के अंदर 2021 में रूल्स जो बनाए आप उनका संज्ञान ले। अब ईयू और यूएस दोनों ये बात कह रहे हैं कि आपको गाइडलाइंस इशू करनी है, आपको इंडिपेंडेंट नेटवर्क और फैक्ट चेकर्स को लेकर आना है। दोनों कंपनियां ये कहती हैं, फेसबुक हो चाहे मेटा का सारा ग्रुप हो या फिर गूगल हो, कि जब हम सोशल मीडिया के साथ छेड़छाड़ करते हैं तो हम अपनी इंटरमीडियरी स्टेटस खो देते हैं, तब आप एडिटोरियल इंटरवेंशंस यूज कर रहे हैं। यहाँ अभी तक कोई ब्लैक एंड व्हाइट में सोल्यूशन निकल के नहीं आया है सुमित, इसलिए हमें ये समझना है कि टेक्नोलॉजी कंपनीज को, प्लेटफॉर्म्स को और सरकार को as as well as educational institutions को साथ में मिल के काम करना पड़ेगा।
जी। एक लास्ट कमेंट दुग्गल साहब आपका, क्या उम्मीद की जाए कल की बैठकों के बाद कुछ निष्कर्ष निकलेगा इस मामले में?
मुझे पूरी उम्मीद है कि निष्कर्ष निकलेगा और अगर वॉलंटरी सेल्फ रेगुलेशन हो गई तो रूल्स एंड रेगुलेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, वरना संभावित तौर पर गवर्नमेंट के पास सेक्शन 87 इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में पावर्स हैं कि वो नए दिशा निर्देश दे सकती हैं कि इन सर्विस प्रोवाइडर्स को क्या-क्या कदम मैंडेटरी तौर पे उठाने पड़ेंगे ताकि उनके प्लेटफॉर्म पर जो डीप फेक वीडियोस हैं उनका प्रसारण या डिसेमिनेशन ना हो, और साथ ही साथ विवश करना पड़ेगा इन सर्विस प्रोवाइडर्स को कि डीप फेक को लेकर जब लोग शिकायत करें तो उनकी शिकायत का निवारण 24 घंटे में ये लोग करें।
जी। शुक्रिया शुभी, डॉक्टर शुभी, और शुक्रिया दुग्गल साहब इस बातचीत के लिए। उम्मीद करनी चाहिए कि ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गए, वो सरकार के इस प्रेशर को, सरकार के ज़रूरी प्रेशर को मानेगी ताकि किसी भी तरह से डीप फेक का इस्तेमाल कर कर गलत चीज़ें प्रचारित प्रसारित समाज में भारत की एकता अखंडता को डिस्टर्ब करने के लिए ना हो पाए।